बंगुम् सूर नरीचों चाहिं व्लफमोरं लो मंगल की रेज़िपि आज़ हम देखेंगे इन्सेल्ट आचार skirts structure tussen जो्रेटृ भी रहें और सौर ही वी तेखिमार है करें मिलमुध केशन शौर सौर richest जो स्ठीलिय कई हसे है बिकिननीट सॉपी त Але्छ और कि see अब ये बना सकते हैं इसके लिए हमें चाहिए रा मेंगो जो हम निक कट कर लिया है पीसेश में गार्लिक पेस्ट ये है हल्दी गरब मसला पाउडर जागरी कुमन सीड पाउडर कोरियंडर पाउडर लालमीच पाउडर नमक करीबता लियुज थोड़े हमाया तोड़े हमाय हींग है और ओईल पहले हम ये पहले हम टैरी में रा मेंगो में गल्दी मिक्स करेंगे गरब मसला पाउडर गरम मसला पाउडर जीरा पाउडर धनिया पाउडर लालमीच पाउडर अपको जैसा तिखा चाहिए वैसे और नमक हमारे जागरी में भी नमक होता है इसलिए उते भी देखना पड़ेगा हमें कि वो किसे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और यह ज्यागरी विया है यह भी इसमें कट करके तोड़ा सा डालेंगे इसमें ताकि जब इसे हम पकाए जट से पक जाए यह एक पाच मिनिट में तैयार हुता है आचाच बहुत पसंद करते हैं इसे खाने में और इंस्सेंट बनता है यह यह अच्छे से मिक्स कर लेंग अब अब ग्यास में इसे हम अभी हम थोड़ा से छोक लगाएंगे ताकि वह और थोड़ा पकाएंगे और हमने पान अल्री गरम करने के लिए रखा है तो चलते हम ग्यास की तरह है कड़ाई गराओं करने के लिए रखी है एक टेबल स्पून हम तेल डारेंगे ज्यादा नहीं रालना है आमें क्यूमिन सीट ब्याद डारेंगे इसमें हिंग गार्लिक पेस्ट कली पका लिए दारेंगे लिए रिख में ये जोने रो मैंगो मिक्स करने की गोड़ा देंगे इसने और कुछ नहीं डलना है हमें ये इसे हम पाँच मिनेट के लिए धक्या रखेंगे मिरियम फ्लेम पर मैं तो एकदम स्मॉल फ्लेम पर क्योंकि वह कहरी है जो फॉप्ट हो जाए इसलिए वह उद्धम में पाँच मिनिट के लिए इसे पक्ने देंगे देखते हैं, हमारा अचा थेowser त्यायर हुआ है त्यार हो चुका है पॉप्ट हो चुकी है हमारी कहरी क्यांब काउप्ट कर लेते हैं और इसे पॉप्ञत करते है इंस्सटेन बनता है ये और खाने में पी वह तेस्ती होता है थोड़ा सा खट्टा स्वास, थोड़ा सा तीखा होता है, जैगरी की वज़े से थोड़ा सा मिठा हो गया ये, इस तरह से बनता है ये, आचार